हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Saraswati English classes में। मैं Sameer Singh एक बार फिर से लेकर आया हूँ आज आपके लिए word of the day thirteenth. याद होगा आपको कि बारहवें दिन वर्ड ऑफ the day twelve में आपको एक वर्ड दी गई थी जो आपको बतानी थी, इसका क्या मीनिंग होता है, इसके क्या इनंसिएशन होते हैं और कैसे ट्रिक के माध्यम से इसको बताने की कोशिश करेंगे हम। तो ध्यान दीजिएगा क्या होता है, कैसे कैसे चीज़ें होती है, आसान तरीका है बताने का। स्पेलिंग चेक कर लीजिए पहले, D E A D P A N। बोलने का तरीका यानी enunciation, dead pan, dead pan, pen नहीं है ना पैन कार्ड है, वो आपको सुना होगा पैन कार्ड, वही वाला ये dead pan, dead pan, dead pan, ठीक है। अर्थ है भावहीन या मरासा, मरासा कोई बंदा हो, जैसे आपके साथ कोई बंदा है हमेशा एक्टिव रहता है खाने पीने में, लेकिन जैसे ही कोई कंडीशन ऐसी आती है जो आपके लिए क्रिटिकल होती है, आपके साथ कुछ बुरा होता है, वो बंदा भावहीन हो जाता है, यानी कि उसमें कोई भाव ही नहीं है, वो आपके साथ बिल्कुल भी नहीं आता है, वो न इधर से बोलेगा ना उधर से बोलेगा, मतलब उसका रहना न रहना बराबर है, मरा सा बंदा वो लगता है, ठीक है। कहते भी है क्या मरे से पड़े हो यहाँ पर, चलो कुछ करते हैं, धूम मचा मचाते हैं। चीज़ें वैसी हैं, भावहीन मरा सा। इसको तोड़ते हैं और ट्रिक के माध्यम से समझने की कोशिश करते हैं। डेड मैन, बहुत आसान, मैंने बोला था कल आपसे कि बहुत आसान है इसको बताना, हमने तोड़ा dead man, dead man, dead man, dead man, dead man, dead man, pan pan man man कर दिया हमने, डेड मैन, डेड मैन। वैसे भी डेड मैन भावहीन होता है, है ना, मरा हुआ आदमी वैसे ही भावहीन होता है। अगर ये इंसान मर चुका है तो ये भावहीन है, इसमें कोई भाव ही नहीं है, और ये मरा सा नहीं है, ये मरा ही है, तो ये मरा सा नहीं है, मरा है। आप देख सकते हो डेड मैन, डेड मैन, जैसे डेड मैन है आप ट्रिक लगाओ, डेड मैन डेड मैन से मिलता जुलता है। अगर डेड मैन है तो उसमें कोई भाव नहीं है, वो मरा सा दिखता ही है, ठीक है। ट्रिक फिर से ये, इससे तो आप काम चल जाएगा, फिर भी मैं दो लाइन आपके लिए रखा हूँ, ध्यान दीजिएगा। डेड मैन का तो सिर्फ तौहीन होता है, दरअसल जिंदा आदमी ही भावनाहीन होता है। वास्तव में डेड मैन को हम कहते हैं डेड मैन है, ये ये भावहीन है क्योंकि इसमें भाव ही नहीं है। बट दो लाइन ध्यान दीजिएगा, इन दो लाइन में बहुत मैंने रखने की कोशिश की है गंभीर अर्थ, बट अगर आपको समझ में नहीं आता है तो क्या कर सकता हूँ। डेड मैन का तो सिर्फ तौहीन होता है, दरअसल जिंदा आदमी ही भावनाहीन होता है, उसमें ही भाव ही नहीं होता। आजकल जिंदा आदमी जो होते हैं ना, उनमें बिल्कुल भाव नहीं है। अगर आपके पास बहुत कुछ है तो आपके साथ है, नहीं है तो कोई भी नहीं है। ये पीछे जो आपकी भीड़ है ना, वो सिर्फ आपके साथ स्वार्थ के कारण जुड़ी हुई है। आपका, आपके साथ स्वार्थ खत्म तो ये भीड़ खत्म हो जाएगी। तो ये है इसके कीवर्ड जिसके सहायता से आप इसे याद कर सकते हो। कल का homework, abridge, A B R I D G E, कैसे बोलेंगे, क्या होता है अर्थ, कैसे ट्रिक के माध्यम लगाएंगे इसमें हम ताकि इसे लंबे समय तक याद कर सके, ये आपको बतानी है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके। फिर से बता दूं, बहुत सारे पोएम जो मैंने बनाए हैं Sameer Singh वीडियो में आपको मिल जाएगा। SEC BY SAMEER Singh जो आपका यूट्यूब चैनल है, इसको बिना स्पेस दे करके, बिना गैप दे करके अगर आप इंस्टाग्राम पर लिखोगे तो आपको इंस्टाग्राम पर एक पेज मिलेगा जो मैंने बनाया है इंग्लिश का, इंग्लिश के वोकैब्स, ग्रामर्स के रूल्स, फ्रेजेस, बहुत सारे और भी यूनिक चीज़ जो इंग्लिश के हैं जो डेली पोस्ट करता रहता हूँ मैं, आपको बहुत अच्छा लगेगा। आप एक बार विजिट जरूर कीजिएगा। तब तक मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक अपना और अपनों का ख्याल रखिएगा। Thank you for watching the video.